So hello dear student, I welcome you again in this Sachchidanand learning channel. It is English class 10th. आपके बुक का ये थर्ड पोएम यहाँ पर a tiger in the cage in the zoo, चिड़ियाघर में एक टाइगर। इस पोएम का हम लोग आइए Explanation in hindi में समझते हैं, इसकी व्याख्या को पढ़ते हैं। इसके पहले हमने the dust of snow और the fire and ice इस इन चैप्टरों के भावार्थ को हम समझा चुके हैं। उनके Central idea को आप जरूर जाकर चेक करें और पोएम बेस्ड क्वेश्चन आंसर को। डिस्क्रिप्शन में English class 10th NCERT का प्लेलिस्ट है, उस पर जाकर के सारे वीडियो आप चेक कर सकते हैं। साथ ही वहाँ पर जो lesson A letter to God के क्वेश्चन आंसर है अपलोड कराए जा चुके हैं तथा सेकंड चैप्टर Nelson Mandela. आइए इस वीडियो में इस चैप्टर के आशय को हम लोग समझें, पोएम के व्याख्या को समझें। तो इस पोएम में जो कवि है वहाँ पर टाइगर का कंडी-, टाइगर की जो कंडीशन है उसका जिक्र कर रहा है। ऐसा टाइगर जो कि एक पिंजड़े में बंद हो, एक और दूसरा ऐसा टाइगर जो कि खुलेआम जंगल में रहता हो, तो दोनों की लाइफ कंडीशन के बारे में इन पोएमों में वह कंपेयर कर रहे हैं। आखिर दोनों का जीवन कैसा होता है, एक ऐसा टाइगर जो कि पिंजड़े में बंद है। आइए पढ़ते हैं। देखिए लिखा है कि he stalks in his vivid stripes. Stripes माने जो टाइगर होता है उसके शरीर पर जो धारियाँ बनी होती हैं, चमकीली धारियाँ। विविड माने होता है बहुत ही स्पष्ट, क्लियर, चमकदार। ही स्टॉक्स, स्टॉक्स माने चलता है, in his vivid stripes the few steps of his cage. Cage माने उस पिंजड़े में, स्टेप्स माने कुछ कदम, एक कदम दो कदम। On pads of velvet quiet, pads माने गद्देदार नुमा जो तलवा होता है, और वालवेट माने होता है बहुत ही मुलायम मखमल जैसा, क्वाइट माने शांति, रेज माने क्रोध। तो ये कहते हैं कि he stalks in his vivid stripes, तो वह जो टाइगर है जो कि बहुत ही चमकदार धारियों वाला है, साफ चमकीला स्ट्रिप्स धारियों वाला है, वह शान से चलता है, स्टॉक शान से चलता है। कहाँ? केज, उस बंद पिंजड़े में। The few steps, कुछ ही कदम वह चलता है पिंजड़े में, जहाँ तक उसकी सीमाएं वहीं डोल सकता है, चल सकता है जब कैद है तो। On pads of velvet quiet, अपने उस नरम गद्देदार तलवों वाले पैर से शांतिपूर्वक चलता है, खामोश होकर के। इन his quite raise, और वह है बहुत क्रोधित, क्रोधित इसलिए कि उसमें कैद है केज में, पिंजड़े में। एंड क्वाइट, और असहाय होने के नाते वह शांत है। तो वह जो टाइगर है, बाघ है, अपने उस गद्देदार नुमा नरम मखमल जैसे पैरों से बिना आवाज़ किए हुए, जो कि काफ़ी चमकीली धारियाँ लिए हुए है, बड़ी ही शान से उस पिंजड़े में चलता है, जहाँ तक उस पिंजड़े की सीमाएँ हैं। पोएम सेकंड स्टेंजा सेकंड देखें। और क्या आगे जो कवि है उस टाइगर के बारे में, बाघ के बारे में सोच रहा है इस पंक्तियों में। He should be lurking in shadow. यहाँ पर थोड़ी सी वो इमेजिन करता है, कल्पना करता है कि काश मानो वह एक टाइगर हो जो कि केज से बाहर हो, पिंजड़े से बाहर जंगल में रहता हो। तो he should be lurking in shadow. तो ऐसे जो केज में बंद, पिंजड़े में बंद टाइगर है, उसे तो आज़ाद होना चाहिए। He should be lurking in shadow. Lurking माने छुपा रहना चाहिए। कहाँ? इन शैडो माने उन छाया में, वृक्षों के, जंगलों के झुरमुटों में, छाया में, उनकी परछाइयों में ऐसे टाइगर को होना चाहिए। स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, जहाँ पर वो सरकता हो, टहलता हो उन लंबी लंबी घासों के बीच में। कहाँ? Near the water hole. Water hole माने उस सरोवर के पास, तालाब के पास, जलकुओं के पास उसको होना चाहिए। Where plump deer pass. Plump माने मोटे ताजे हिरन आते जाते हैं, गुजरते हैं, उनकी प्रतीक्षा करनी चाहिए। अर्थात यदि टाइगर बाहर होता, जंगल में होता, स्वच्छंद होता, जहाँ पर अपने शिकार बाघ, जहाँ पर अपनी भूख को मिटाता, उस टाइगर पर हमला बोलता, उसका प्रतीक्षा करता, टहलता वहाँ तालाबों के पास, घासों में इधर उधर सरकता, खेलता कूदता, उस जंगलों में छुप कर बैठता, lurking in a shadow. Third stanza देखें। He should be he should be snarling around houses at the jungle's edge. कहते हैं कि यह जो टाइगर है, बाघ है, जब आज़ाद होता, जंगल में होता तो क्या करता? He should be snarling, इसे तो दहाड़ना चाहिए, अराउंड हाउसेस, घरों के आसपास, चारों तरफ, एट the jungles as, जो जंगल के किनारे पर जो घर बने हुए हैं लोगों के, उनके आसपास यह गुर्राता, इसको गुर्राना चाहिए, दहाड़ना चाहिए, स्नार्लिंग करना चाहिए यदि यह आज़ाद होता। बट यहाँ तो पिंजड़े में कैद है यह। Baring his white fangs, his claws, terrorising the village. आगे बोलते हैं कि यह गांव के लोगों को आतंक करता, माने उनको डराने के लिए वाइट फेस अपने सफ़ेद उन दो नुकीली फैंग्स माने दांतों को बेरिंग करता, दिखाता, दिखा करके लोगों को डरवाता, हिज क्लाज और अपने पंजों को। तो बोल रहे हैं कि यदि यह आज़ाद होता, जंगल में होता, तो वहाँ पर जंगल के किनारे गांव जो घर हैं उनके आसपास यह चिल्लाता, गुर्राता, गर्जना करता, स्नार्लिंग, और गांव के लोगों को अपने पंजे तथा अपने उन सफ़ेद दो फैंग्स को, दांतों को दिखा करके, बेरिंग करके उनको टेरराइजिंग करता, डरवाता। लेकिन यहाँ तो पिंजड़े में उसकी कंडीशन बहुत ही दयनीय है, पुअर है, असहाय है, शांत है, क्रोधित है। फोर्थ स्टेंजा देखेंगे, यहाँ पर एक बार फिर से जिक्र कर रहे हैं उस टाइगर के बारे में। But he locked in a concrete cell, लेकिन यह टाइगर तो जहाँ उसे आज़ाद होना चाहिए पिंजरे में बंद है, सीमेंट की बनी हुई इन सेल में, इन पिंजरे में कैद है, लॉक्ड है। हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स, और उसकी जो पावर है, शक्ति है, इन बार्स के पीछे व्यर्थ ही पड़ी है। जो इन ये सलाएँ हैं, सलाखें हैं, इनके पीछे यूं ही व्यर्थ ही उसकी पावर है। Stalking the length of his cage, और कहाँ तक ये चल सकता है, इसमें कहाँ तक अकड़ कर जा सकता है, जहाँ तक पिंजड़े की लेंथ है, लंबाई है। इग्नोरिंग विजिटर्स, जो पर्यटक हैं उनको अनदेखा करके, जो विजिटर हैं, या, यात्रीगण हैं, आगंतुक हैं, उनको बगैर देखे ही उस बंद पिंजड़े में उसकी फुल लंबाई तक टहल सकता है, इसके आगे नहीं। और उसकी शक्ति भी बगैर किसी काम की है, क्योंकि यह जनता को और किसी को कुछ कर नहीं सकता, स्वच्छंद है नहीं, जानवर पर अपने शिकार के लिए हमला बोल नहीं सकता। यहाँ स्टेंजा फाइव का अर्थ समझेंगे। देखें क्या है कि he hears the last voice at night, और वह जो टाइगर है रात में क्या करता है, वह हियर्स माने सुनता है last voice at night the patrolling cars, जो आसपास गश्त लगाती हुई चलती हुई कार हैं, उनकी आवाज़ों को ही केवल सुनता है। अंतिम लास्ट वॉइस को, अंतिम आवाज़ को सुनता है। And stares with his brilliant eyes, और उस अपने चमकीले चमकदार आँखों से उनको सिर्फ देखता है, स्टेयर्स करता है, घूरता है। एट द ब्रिलियंट स्टार्स, उन चमकते हुए तारों को केवल वह निहारता रहता है और कुछ कर ही नहीं सकता। उसकी चाहत है मैं यहाँ से आज़ाद हो जाऊँ इस पिंजड़े से, लेकिन उन आसमान में चमकते हुए सितारों को ही देख पाता है अपने उन चमकते हुए आँखों से।
रात्रि के समय उस गश्त लगाते हुए पेट्रोल पेट्रोलिंग कार है, जो गश्त लगाती हुई कार है, उसकी आवाज़ ही सुनता है। So thank you student.